Hello everyone, welcome back to my YouTube channel CG vlogger Shalini. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ही होंगे। सो गाइस, आज हम बनाने वाले हैं banana milk shake. यह काफ़ी हेल्दी रेसिपी है और मार्केट में हमें हर सीज़न में बनाना इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। सो आइए हम इसे जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं। So guys, banana milk shake के लिए मैंने यहाँ पर तीन पके हुए बनाना ले लिए हैं। यहाँ पर मैंने छः चम्मच चीनी ले ली है, कुछ मैंने आइस क्यूब ले लिए हैं, दो चम्मच मैंने यहाँ पर कोकोनट पाउडर ले लिया है और ड्राई फ्रूट को मैंने यहाँ पर कट करके रख दिया है। और हमें जितना banana milk shake बनाना है उसके हिसाब से यहाँ पर मैंने मिल्क ले लिया है। Then इसके बाद सबसे पहले मैं बनाना को पील कर लूँगी और इन्हें छोटे टुकड़ों में कट कर लूँगी। सो गाइस, आप देख पा रहे हैं मैंने कुछ इस तरह से इसे कट कर लिया है। Then इसके बाद यहाँ पर मैं मिक्सी का जार ले लूँगी और सारे बनाना के टुकड़ों को मैं मिक्सी के जार में ऐड कर दूँगी। Then इसके बाद यहाँ पर मैं थोड़ा सा मिल्क ऐड कर दूँगी। हमें यहाँ पर सारा मिल्क ऐड नहीं करना है, यहाँ पर हमें थोड़ा सा ही मिल्क ऐड करना है। Then इसके बाद यहाँ पर मैं चीनी ऐड कर दूँगी। तो आप यहाँ पर नॉर्मल चीनी भी ले सकते हैं या फिर चीनी का पाउडर भी ले सकते हैं और चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सो गाइस, अब मैं इसे ग्राइंड कर लूँगी। सो गाइस, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर एक ठीक सा पेस्ट बनकर रेडी हो चुका है। सो अब मैं यहाँ पर आइस क्यूब ऐड कर दूँगी। Then इसके बाद यहाँ पर मैं सारा मिल्क ऐड कर दूँगी और एक बार फिर से मैं मिक्सी को चला लूँगी। So guys, banana milk shake बनाने के लिए हमें यह ध्यान रखना है कि बनाना जो है वो पके हुए होने चाहिए, नहीं तो मिल्क शेक का जो टेस्ट है वो बिगड़ जाएगा। और यह रेसिपी काफ़ी हेल्दी है। जिन बच्चों का वज़न कम होता है उनके लिए काफ़ी हेल्दी रेसिपी है। इससे काफ़ी जल्दी weight gain हो जाता है, जल्दी से वज़न बढ़ जाता है। तो इस तरह से banana milk shake बनकर रेडी हो चुका है। तो अब मैं इसे सर्व कर लूँगी। So guys, banana milk shake की रेसिपी बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है, इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो आप इसे डेली बनाकर रेडी कर सकते हैं बच्चों के लिए। अब मैं यहाँ पर गार्निशिंग के लिए कोकोनट पाउडर ऐड कर दूँगी। Then इसके बाद यहाँ पर मैं ड्राई फ्रूट को ऐड कर दूँगी। सो गाइस, आप देख पा रहे हैं काफ़ी tasty delicious banana milk shake बनकर रेडी हो चुका है। तो इस तरह से आप मिल्क शेक बनाकर रेडी कर सकते हैं बहुत ही कम समय में। सो गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।